नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी अपने दातों को काच में देखकर यह सोचा है कि आपके दात पहले से ज्यादा लंबे नजर आ रहे हैं? क्या आपको लगता है कि आपके दाथ पहले से ज्यादा पीले और मसूडों का रंग काला दिखने लगा है या आपके दाथ पहले से ज्यादा सेंसिटिव हो गए हैं दरसल ये सभी परेशानिया तब होती हैं जब हमारे मसूडे छोटे होने लगते हैं स्वस्थ मसूडे ही मजबूत दातों की निशानी होती है मसूडों में सिकुडन आने की वज़े से दातों से इनका कवरेज हटने लगता है और दात ज्यादा लंबे और बड़े दिखाई देने लगते हैं कुछ लोगों के मसूडे जन्म से ही ऐसे होते हैं लेकिन बाद में ऐसी समस्या हो तो ये जिंजीवल रिट्रेक्शन का लक्षन हो सकता है जिंजीवल रिट्रेक्शन दातों में होने वाली एक ऐसी बीमारी है जो आजकल काफी लोगों को हो रही है लेकिन ज्यादातर लोगों में इसकी जानकारी ना होने की वजह से हम इसे ठीक से समझ नहीं पाते और बाद में दातों में दर्द और जंजनाहट की समस्या का सामना करना पड़ता है यह समस्या मसूडों का साइस छोटा और मसूडे कमजोर होने तथा दातों पर इसकी पकड़ कम होने की वजह से होती है जितनी जटल यह समस्या है उतना ही आसान इसका उपचार भी है कुछ आसान घरेली नुस्खों के जरिये मसूडों की इस समस्या को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है और साथ ही दात और मसूडे दोनों को ही पहले से ज्यादा मजबूत भी बनाया जा सकता है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जिंजिवल रिट्रेक्शन की प्रॉबलम में कौन-कौन से घरेली नुस्खे सबसे ज्यादा फायदे मन होते हैं जिंजिवल रिट्रेक्शन एक ऐसी समस्या है जो कि नियमित रूप से अपने दातों की सफाई करने के बावजूद भी हो सकती है इसलिए वह लोग जो नियमित रूप से अपने दातों की सफाई करते हैं ऐसा बिलकुल ना सोचें कि हमें यह प्रॉबलम नहीं हो सकती दरसल यह समस्या गलत खान-पान जैसे की गर्म और ठंडा बहुत जल्दी में खालेने से या अपने दातों की सफाई करते वक्त ब्रश का अधिक जोर लगाने से या गलत दिशा में इस्तिमाल करने से उत्पन हो सकती है इसके इलाज के लिए जो पहला नुस्खा है वो है अलोवेरा ताजा अलोवेरा हमारे दात और मसूरों से जुड़ी हर तरह की समस्या में बेहत फायदेमन होता है अलोवेरा में एंटी बैक्टिरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो मसूरों की कमजोरी को दूर करने के लिए काफी उपयोगी मानी जाती है इस समस्या में ताजे अलोवेरा का हमें दो तरह से इस्तिमाल करना होगा मसाज और कुला मसाच के लिए ताजे ऐलोवेरा के जेल को निकाल कर इसे अपने दातों और मसूडों पर मंजन की तरह यूज करते हुए हलकी उंगलियों से रोजाना सुबह 10-15 मिनिट तक मसाच करें और फिर एक चम्मच एलोवेरा जेल, दो चम्मच पानी और एक चम्मच नारियल के तेल को आपस में मिला लें और इस तैयार मिश्रन को मुह में रखकर एक मिनिट तक कुला करें रोजाना इस प्रकरिया को दोहराने से मसूडों से जुड़ी हर तरह की समस्या में तेजी से सुधार आना शुरू हो जाता है ग्रीन टी हमारी हेल्थ के साथ साथ ओरल केर के लिए भी काफी उपयोगी होती है घाओ और इन्फेक्शन की स्थिती में इसका इस्तिमाल करना काफी फायदिमन साबित होता है रोजाना दिन में हलकी गर्म ग्रीन टी पीने और साथ ही ग्रीन टी पी लेने के बाद बचे हुए टी बैग को अपने मसूडों पर 5 से 10 मिनिट के लिए रख लें ऐसा करने से मसूडों का कालापन कम होता है और साथ ही जिंजिवल रिट्रेक्ष्ण की प्रॉबलम में सुधार आने लगता है कलोव या कलोव ऑइल मसूडों में आई सिकुडन को दूर करने के लिए लॉंग का तेल बेहत कारगर होता है दातों के लिए long बहुत उपयोगी होती है इसलिए हर मंजन और herbal toothpaste में long और long के तेल का इस्तिमाल होता ही है रोजाना long के तेल से अपने मसुणों की मालिश करें और साथ ही पानी और long के तेल के मिश्रंड से रोजाना रात को सोने के पहले कुल्ला करके सोएं विटमिन C, मसूरों की जिंजिवल रिट्रेक्शन की प्रॉबलम शरीर में विटमिन C की कमी के कारण भी होती है, तो अपनी डाइट में अधिक से अधिक विटमिन C से युक्त चीजों का सेवन करें, इन सभी नुस्खों का नियमित रूप से इस्तिमाल करने के साथ ध्यान रहे कि अधिक खटे, बहुत गर्म या ठंडी चीजें जैसे नीबू, सोडा, कोल ड्रेंग्स, आइसक्रीम इन सभी का सेवन पूरी तरह बंद कर दें।